Hello friends welcome to back YouTube education channel इस वीडियो में के साथ बात करें standard eighth chapter number six तूफानों की ओर। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर इसके इसके कवि हैं शिव मंगल सिंह सुमन। फाइव अगस्त 1915 को ग्राम झगरपुर जिला उन्नाव, उत्तर प्रदेश में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में A M A P H D अनेक अध्ययन संस्थाओं, विश्वविद्यालयों तथा हिंदी संस्थान में उत्तम पदों पर कार्य किया तथा अनेक देशों की यात्रा की। 1974 में मिट्टी की बारा, मिट्टी की बारात पर साहित्य अकादमी तथा 1993 में भारत भारती पुस्तक में पुरस्कार में सम्मानित 1997 1974 में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित हिल्लोल जीवन के गान युग का मोल प्रलय सृजन विश्व बदलता ही गया। विंध्य हिमालय मिट्टी की बारात वाणी की व्यथा कटे अंगूठों की बंदन वार बंदन वारे उधम और विकास प्रकृति पुरुष कालिदास प्रस्तुत कविता में कवि शिवमंगल शिव सुमन ने सदा संघर्षमय रहकर अपने लक्ष्य की ओर बढ़ने की प्रेरणा दी है। जिस तरह आगे, आग में रहकर सोना निखरता है, उसी तरह बाधाएँ हमें जीने की नई राह दिखाती है तथा आगे बढ़ने के लिए हमारे इरादों में मज़बूत बनाती है। इस कविता में धैर्य, गतिशीलता, साहस, संघर्षता, रहना रहना जैसे मूल्य उजागर किए गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं कविता। तूफानों की ओर घुमा दो, नाविक निज पतवार। आज सिंधु ने विष उगला है, लहरों का यौवन मचला है। आज हृदय में और सिंधु में साथ उठा है ज्वर। तूफानों की ओर घुमा दो, नाविक निज पतवार। लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अंधड़ में साहस तोलो। कभी कभी मिलती जीवन में तूफानों का प्यार। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। यह असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो यह पहचाने। मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। सागर की अपनी क्षमता है, पर मांझी भी कब थकता है। जब तक सांसों में स्पंदन है, उसका हाथ नहीं रुकता है। इसके ही बल पर कर डाले सात सागर पार, सातों सागर पार। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। अब मैं आपको इसका मतलब समझाऊँगी। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। आज सिंधु ने विष उगला है।
लहरों का यौवन मचला है आज हृदय में और सिंधु में साहस उठा है ज्वर, साथ उठा है ज्वर, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार का मतलब है, हे नाविक, तुम तूफानों का सामना करने के लिए अपनी पतवार तूफानों की दिशा में मोड़ दो। आज समुद्र ने जहर उगल दिया है, कठिन परिस्थितियाँ पैदा ही की है, लहरों भी, लहरें भी उमड़ कर तुम्हारी नाव को निगल जाने, निगल जाना चाहती है। फिर भी परवाह, फिर भी परवाह नहीं। उधर समुद्र में ज्वर उठा, ज्वार उठा है तो कवि ने हृदय में भी भावनाओं का ज्वार उमड़ उमड़ पड़ा है। इसके बाद लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अंधड़ में साहस तोलो, कभी कभी मिलती, मिलता जीवन में तूफानों का प्यार, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार का मतलब है जैसे लहरों का स्वर ऊँचा हो रहा है और उनका ज़ोर बढ़, और उनका ज़ोर बढ़ रहा है, वैसे ही तुम भी तैयार होकर आंधियों के सामने उठ जाओ और स्वयं आजमा कर, और स्वयं आजमा कर देखो कि तुम में कितनी हिम्मत है। जीवन में तूफानों का प्यार कभी कभी ही मिलता है। भाग्यशाली लोग ही जीवन में कठिनाइयों का सामना करते हैं। यह असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो यह पहचाने, मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार का मतलब है यह समुद्र और वह तूफान आज असीम दिखाई देता है, देते हैं। इनका साम, इनका सामना शायद ही कोई कर सके, लेकिन मनुष्य सब कुछ कर सकता है। हे नाविक, तुम अपनी नाव लेकर चलो और सागर को भी बता दो कि मानव मिट्टी का पुतला है, पर समुद्र के सामने हार नहीं मानेगा। मनुष्य ने कहीं कभी भी अपना अपनी हार नहीं मानी। ना अभी आती है। सागर की अपनी क्षमता है, पर मांझी भी कब थकता है। जब तक सांसों में स्पंदन है, उसका हाथ नहीं रुकता है। इसके ही बल पर कर डाले सातों सागर पार, तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार का मतलब है समुद्र के पास उसकी अपनी लहरों की शक्ति है, पर मांझी के पास भी हिम्मत है, आत्मविश्वास है, यह वह थकना नहीं जानता। जब तक नाविक की साँसें चल रही है तब तक वह अपनी नाव आगे बढ़ाता ही जाएगा। हे नाविक, तुमने अपनी हिम्मत और ताकत के सहारे सात समुद्र का पार कर डाला है। अपना, अपनी नाव के साथ इसी प्रकार आगे बढ़ते रहो। हे नाविक, तुम अपनी पतवार तूफानों की ओर घुमा दो। तो अब आता है इसका शब्दार्थ। नाविक नाव चलाने वाला, महल, मांझी, निज मतलब अपना, पतवार मतलब नाद, चलाने वाली लकड़ी, चप्पू, ज्वार मतलब होता है तूफ़ान, समुद्र पानी का बढ़ना, अंधड़ का मतलब होता है आंधी, असीम का मतलब होता है सीमाहीन, जिसकी कोई सीमा न हो, क्षमता का मतलब होता है शक्ति, योग्य स्पंदन का मतलब होता है चेतना, धड़कन, बल पर मतलब होता है सहारे। तो यहाँ पे आप लोग का ये चैप्टर ओवर होता है। अगर आप लोग को हमारे पसंद है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए आप लोग को हमारे कैसा लगा। मिलते हैं अगले में। जय हिंद, जय भारत।